हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मेरे चैनल Raj Kitchen Corner में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग chole bhature वाले chole बनाएंगे। ये chole बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। अगर एक बार इस तरीके से आप घर में chole बनाते हैं तो आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि आपने इसे घर में बनाया है या फिर किसी रेस्टोरेंट या फिर ढाबा से मंगाया है। वैसे सब लोग chole बनाते रहते हैं, अपने तरीके से बनाते हैं, लेकिन सबका बनाने का अपना एक अलग तरीका होता है। तो इस तरीके से आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा आप लोग इसे ज़रूर देखें स्टेप बाय स्टेप। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने पहले से ही चना भिगो करके ले लिया है। तो सबसे पहले गैस के ऊपर एक कोई भी पैन रख दीजिए और इसमें ऐड कर देना है एक गिलास पानी। गैस का फ्लेम ऑन कर देना है और जब पानी गर्म हो जाए फिर इसमें ऐड कर देना है एक चम्मच चाय पत्ती। जी हाँ, चाय पत्ती ही मैंने कहा। आप सोच रहे होंगे कि चाय बन रहा है या फिर chole. जी बिल्कुल chole ही बन रहा है। और अच्छे से मिक्स कर लेना है और जब इसमें एक उबाल आ जाए तो इसे अच्छे से एक से दो मिनट तक पका लेना है, मतलब बॉईल कर लेना है। फिर गैस का फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इसे किसी भी छलनी से छान लीजिए जिससे आप चाय छानते हैं। और इसे छानने के बाद अलग रख दीजिए साइड में। इसका यूज़ हम लोग बाद में करने वाले हैं, तब तक हम लोग एक छोटी सी तैयारी और कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है प्याज और टमाटर। तो यहाँ पर तीन मतलब प्याज लिया है हमने और दो टमाटर लिया है। आपने कितना क्वांटिटी में चने भिगो करके रेडी किया है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्याज लेना है। तो हमने यहाँ पर 250 ग्राम चने लिया है, इसी के हिसाब से तीन प्याज लिया है। तो थोड़े से प्याज को आप लंबे लच्छे में काट कर तैयार कर लीजिए और बाकी प्याज को छोटे-छोटे पीसेस में काट करके तैयार कर लेना है, यानी बारीक काट लेना है। और टमाटर भी छोटे पीसेस में काट करके तैयार कर लेना है। टमाटर का कोई भी पेस्ट नहीं बनाना है, कोई भी प्यूरी नहीं बनाना है, बस सिंपल इस तरीके से बारीक काट करके तैयार कर लेना है। आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इसे साइड में रख लेते हैं। यहाँ पर हमने लिया है कुछ मसाले, जिसमें से थोड़े से खड़े मसाले हैं और थोड़े से लहसुन अदरक लिया है। तो एक चम्मच यहाँ पर जीरा लेना है, साबुत जीरा, और आधा चम्मच काली मिर्च, अदरक और 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और थोड़े से गरम मसाला है, जिसमें दो इलायची, दो लौंग, थोड़ा सा जायफल और थोड़ा सा फूल चक्री है। यहाँ पर आप लोग गरम मसाला पाउडर वाला नहीं डालें, इसी मसाले को आप लोग ग्राइंड करके डालेंगे ना तो टेस्ट आपको बिल्कुल पता लगेगा डिफरेंस की किस तरह से आपका chole बन करके रेडी हुआ है। इन सभी मसाले को डालकर और एक मतलब पेस्ट बना करके तैयार कर लेना है। थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए और जो लंबे लच्छे प्याज के काट करके रखे हैं ना, इसे भी डालकर और ग्राइंड कर लेना है। थोड़ा सा दरदरा भी रहे तो कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इस तरह से ग्राइंड करके तैयार कर लेना है और इसे साइड में रख लेते हैं।
यहाँ चने भी हमारा अच्छे से फूल करके तैयार हो चुका है और आप लोग देख सकते हैं कि साइज़ में ये डबल हो चुका है। अब कोई भी कुकर ले लीजिए, जिस भी बर्तन में आप बनाना चाहते हैं, और सारे चने को इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। और चने को डालने के बाद इसमें पानी डालना है, तो पानी आपको इतना डालना है जिससे कि चने अच्छे से डूब जाए। न तो ज़्यादा डालना है और न ही कम डालना है। ज़्यादा अगर पानी डालेंगे तो बॉईल करते समय यानी कि विसल लगाते समय पानी बाहर आने लगेगा। इस तरह से आप लोग देख सकते हैं पानी बिल्कुल मतलब अच्छे से चना डूब जाए उतना ही डालना है। फिर इसमें डाल देना है नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और साथ में डाल देना है हल्दी, और साथ ही डाल देना है इसमें दो पिंच हींग, क्योंकि ये चने किसी किसी को मतलब गैस की प्रॉब्लम होता है तो हींग डालने से ये मतलब अच्छा होता है इस चने में। इसके बाद ढक्कन लगा दीजिए और गैस पर रख के इसे फुल फ्लेम पर एक सीटी आने तक और लो टू मीडियम फ्लेम पर तीन से चार सीटी आने तक, या फिर तब तक कुक कर ले जब तक चने अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो इस कुकर को हम लोग दूसरे गैस के ऊपर शिफ्ट कर देते हैं और हम लोग एक कढ़ाई रख लेते हैं इस गैस के ऊपर। और जब कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसमें डाल देंगे मस्टर्ड ऑयल। जी हाँ, इसमें मैंने आज सरसों के तेल का यूज़ करके इस chole को बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा टेस्ट में बन करके तैयार होता है। वैसे जो भी आप कुकिंग ऑयल खाते हैं आप उसमें भी chole बनाकर तैयार कर सकते हैं। और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए फिर इसमें ऐड कर देना है हाफ टी स्पून जीरा, थोड़ा सा ऐड कर देना है मेथी दाना, और साथ ही ऐड कर देना है एक से दो हरी मिर्च और एक तेज़पत्ता। और इन सबको अच्छे से हमें एक से दो सेकेंड के लिए फ्राई कर लेना है। और फिर इसमें ऐड करना है बारीक काट करके प्याज रखें, इसे ऐड कर देना है। प्याज को हमें लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक या फिर सॉफ्ट होने तक पका लेना है। प्याज में नमक डालने से ना प्याज जल्दी गल जाता है, तो सबसे पहले आप लोग नमक डाल दीजिए और फटाफट से इसे मतलब थोड़ा सा पेशेंस के साथ इसे फ्राई करना है, बिल्कुल भी जल्दीबाजी नहीं करें। तो इस तरह से आप लोग देख सकते हैं। हाँ, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी कुछ अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिले। जब प्याज अच्छे से भून जाए फिर इसमें डाल देना है ग्राइंड करके मसाले रखे हैं, और साथ में ऐड कर देना है दो चम्मच धनिया पाउडर, रेड चिली पाउडर डालना है, आपको कितना तीखा खाना पसंद है उसी के अकॉर्डिंग, और साथ में हल्दी ऐड करना है। तो मसाले के लिए हमें हल्दी ऐड करना है क्योंकि चने में हम लोग ऑलरेडी हल्दी डाल चुके हैं। और इन मसाले को तब तक भूनना है जब तक अच्छे से मतलब अच्छी खुशबू ना आने लगे और कढ़ाई में तेल किनारे से अलग ना होने लगे। जितने अच्छे से आप मसाले को फ्राई करेंगे उतना ही टेस्टी डिलीशियस आपके chole और chana masala बन करके तैयार होगा। जब मसाले अच्छे से चार से पाँच मिनट भून जाए इसके बाद इसमें ऐड कर देना है टमाटर। टमाटर भी आपको अच्छे से मतलब भून लेना है जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाए और बिल्कुल गल नहीं जाए। आराम से गल जाता है, आपको कोई भी टेंशन वाली लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं कि मसाले अच्छे से भून चुका है।
यहाँ चने भी हमारे अच्छे से कुक हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कि हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं कि बिल्कुल अच्छे से इसमें मैंने कोई भी सोडा का यूज़ नहीं किया है, कुकिंग सोडा का, और फिर भी अच्छे से चने बॉईल हो चुका है। अब इसमें चने को ऐड कर देना है मसाले में और इसे लगातार चलाते हुए कम से कम पाँच से छः मिनट तक इसी तरह से फ्राई कर लेना है, जब तक सारा पानी ये ड्राई नहीं हो जाए। जितने अच्छे से आप फ्राई करेंगे ना, आपका टेस्ट chole का उतना ही मतलब अमेजिंग बन करके आता है, काफ़ी टेस्टी बन करके तैयार होता है। इसके बाद इसमें ऐड कर देना है चाय पत्ती वाला पानी। तो आप सोच रहे होंगे कि चाय पत्ती का पानी chole में क्यों डालना, तो कई बार आपने छोल मतलब chole खाए होंगे ढाबा या फिर रेस्टोरेंट में, तो उनका कलर आपको देखने में थोड़ा सा ब्लैकिश लगता है, थोड़ा सा काला लगता है। तो चाय पत्ती का पानी डालने से आपको बिल्कुल देखने में भी रेस्टोरेंट जैसा या फिर ढाबा जैसा कलर भी बन करके आएगा chole के लिए, इसीलिए इसमें हमने चाय पत्ती का पानी का यूज़ किया है। और इसमें पानी डाल देना है ग्रेवी के लिए। तो आपको कितना पानी मतलब डालना है, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर पानी का यूज़ करना है। तो हमने चने में नमक ऐड किया है, मसाले में भी मतलब प्याज में भी नमक डाला है। तो अभी ग्रेवी के लिए नमक ऊपर से ऐड कर देना है और इसे चलाना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। और फिर इसे ढककर कम से कम सात से आठ मिनट तक इसे लो फ्लेम पर कुक कर लेना है इसी तरह से। तो सात से आठ मिनट तक कुक करने के बाद हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और आप लोग देख सकते हैं कितना टेस्टी डिलीशियस chana masala बन करके तैयार हुआ है। तो यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद ऊपर से अब धनिया से गार्निश कर लेना है और इसे किसी भी सर्विंग बाउल में आप सर्व कर लीजिए। आप इस चने को chole bhature के साथ मतलब भटूरे के साथ या फिर नॉर्मल पूरी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आज हमने इस chole को मतलब पूरी बना करके सर्व किया है। तो पूरी का साइज़ हमने थोड़ा सा बड़ा ही रखा है और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है। एक बार इस तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और मिलते हैं इसी तरह के एक और नई और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thanks for.